नमस्कार दोस्तों ग्यान की वाते यूटूब चैनल में मैं आपका स्वाज़त करता हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सेव खाने के स्वास्तलाव और उसके क्या-क्या हिल्थ बेनफिट्स है इसके वारे मैं आज मैं आपको बताऊंगा एपल मार्केट में मिलने वाला कुछ उन फलो में से है जो सीजन के समय महेंगे हो जाते हैं और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम सब इसके हिल्थ रेंफ्रिंट्स को जानते ही है और आपको घर में बड़े बुड़े सब यही कहते हुए मिल जाएंगे कि फलो में अगर सबसे से बिखतर है तो है Fish है जानते हैं कि भूल के सबसे खास वात दिया है कि इसelsihकंदर महान का नाम जूरा हुआ है और कहते हैं जब सिकंदर महान मद एसिया में परवेश किया तोलों ने इस फल के बारे में जाना भारत में इसकी पैदावार हिमानचल में खुब होती है और इसके हिल्ट विंफिट्स क्या क्या है अब इसके बारे में आपको बताता हूँ जेव खाना आपकी दातों के सेहत और सफेदी के लिए अच्छा होता है लेकिन तभी जब आप इसे दातों से खाते हैं क्यूंकि ऐसे में आपके मुह में बनने वाली लार को बनने की क्रिया उत्तेजित करता है इसके साथ ही यह आपके मुह के अंदर बैक्टरिया को कम करता है जिससे आपके दाथों की हिल्थ बनी रहती है अलजाइमर एक बीमारी है जिसमें मनुस्य के दिमागी को सिखाओं का अच्छाए होना सुरू हो जाता है और ऐसे में व्यक्ति के दिमाग के जिससे परिया फर्क परता है उसे जूरी सारे गदिविधी प्रभावित होती है और डेमिन्टिया होता है ऐसे में सेव खाना या इसका जूस भी आपको इस बीमारी से बचने में मदद करता है पार्किंसन भी एक मांसी बदलाव से जूरी विमारी है और अधिक उम्र के लोगों में इसके लच्छन होते हैं सुरुवात में इसके लच्छन कोई खास भीजिवल नहीं होते हैं लेकिन बाद में दिक्टे शुरू हो जाती है और ऐसे में हाथ और पैरों को इस्थिर करने पर उनमें कमपन होने लगता है जबकि गति सिल्ता की इस्थिती में ऐसा नहीं होता है सो दिये कहते हैं कि सेव का सेवन आपके लिए इस बीमारी में लातायक होता है परकेंसन इसलिए होता है क्योंकि दोपामाइन प्रोड्यूस करने वाले दिमा की कोशिकाओं के काम करने में वरवधान होता है सेव का सेवन सभीतरह के कैंसर से भी आपको बचाय रखने में आपकी मदद करता है और खासकर आपके अगनासय को होने वाले कैंसर के संभावित खत्रे से भी आपको बचाता है और उसके होने के संभावनाओं को 23 प्रतिशत तक कम कर देता है कैंसर से बचने के लिए इसमें कई सारे औस्थिये गुन होते हैं और अधिक फाइवर बाले फ़लों का सेवन करने से आपको कॉलेस्ट्रॉल कैंसर से बचने के लिए सबसे उप्यूक्त है और इसकी क्या-क्या स्वास प्लाव हैं इसके वारे में मैं आपको बताता हूँ टाइब टू डाइबिटीज में भी एपल का सेवन आपके लिए हेल्थ वेंफिट्स के लिए होता है टाइब टू डाइबिट्स एक ऐसी अवस्था है जिसमें आपके सरीर में इंसुलिन बनता तो है लेकिन वो आपके भोजन से प्राप्त सरक्रा को कोसिकाओं को अफसोसित करा पाने में अच्छम होता है जान करो के मुताविए अगर एक सेव का डेली सेवन करते हैं तो आपको टाइब टू डाइबिटीज होने की संभावना 28% कम हो जाती है उन लोगों से जो डेलीयव बलका सेवन नहीं करते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें हेल्थ बेनिफिशियल गुलन सील फाइबर होता है सेव का सेवन आपके सरीर में कोलेस्टेयल का लेवल भी कम करता है जिसकी बज़ा से आपको हर्ट बिजीज होने की संभावना भी कम होती है जो लोग अपनी दिन चर्या में ऐसे fruits जिनमें antioxidants प्रयाप्त मात्रा में होते हैं को सामिल करते हैं तो उन्हें मोतिय बिन होने का खत्रा भी बहुत कम हो जाता है और ऐसे में antioxidants से भर पूर फल एपल ही तो है हम अपने सरीर में भोजन के द्वारा और भारी चीजों के संपर्क से बहुत मात्रा में ऐसे तत्व हिल्थ ग्रहन कर लेते हैं जो सरीर के लिए आवाजशित होते हैं और हमारे लिवर का काम होता ही कि ऐसे तत्वों को शरीर से बाहर निकाल देना और ऐसे में सेव आपके लिए हिल्थ मून का काम करता है यह लिवर की इस काम में मदद कर सरीर को अवानशित बजार्थों के चंगल से मुक्त कराता है पित पत्री दस्त और कब्ज जैसे अगर दर सावित होता है तो दोस्तों यह था सेव खाने के कुछ स्वास्त लाव और उसके क्या-क्या हेल्थ वेंफिट से इसके बारे में मैंने आपको आज बताया अगर आप इसी तरह के स्वास्त अंबंदी जानकाडिया जानना चाहते हैं तो अब हमारे चैनल ग्यान की बाते को सब्सक्राइब करने धन्यवाद